Hi, what is inbound and outbound in Azure? ये मैं आपको शुरू में ही बता रहा हूँ क्योंकि यहीं से आपको समझना है कि Inbound एंड Outbound कैसे काम करता है, क्योंकि आपकी पूरी जो networking है वो इसी के बिहाफ पे काम करती है। और ये चीज़ मैं इसलिए शुरू में आपको बता दे रहा हूँ क्योंकि जो भी मैं चीज़ें आपको कवर कराऊँगा वहाँ पे इनकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, वो चीज़ें आपको समझनी बहुत ज़रूरी है। तो इस, इसलिए ये सबसे पहली वीडियो है कि what is inbound and outbound in Azure, ठीक है। तो यहाँ पे हल्की सी स्टेटमेंट पढ़ते हैं जो बड़ी नाइसली लिखी हुई है कि inbound is data moving to your VM slash services, ठीक है, service also known as ingress and is free on Azure. यानी कि जो Inbound डेटा है आपकी vm पे आपकी सर्विसेज के लिए वो फ्री है, ठीक है। उसके एग्जांपल्स आपको हर एक सर्विस में जब हम एक्सप्लोर करेंगे तो वो आप में आपको देखने को मिलेगा। और outbound is a data moving away from your machine and is price tier with the 5 GB being free for charge, मतलब बीइंग फ्री ऑफ चार्ज, यानी कि जो डेटा आपकी मशीन से बाहर जाएगा वो सिर्फ 5 जीबी तक उसकी लिमिट है जो कि फ्री रहेगा, ठीक है। अगर आपको इससे समझ नहीं आ रहा तो कोई बड़ी बात नहीं है, ये स्टेटमेंट एक बार पढ़ लो या अपनी नोटबुक में रख लो या बाद में पोस्ट करके या वापस आके कर लेना, कोई इशू नहीं है। मैं आपको लेके चलता हूँ अपने एक छोटे से डायग्राम के ऊपर और यहाँ पे मैं कोशिश करता हूँ आपको ये चीज़ समझाने की कि Inbound एंड Outbound क्या होता है और किस तरीके से काम करता है। अब हम सिंपल सी, आ, उसमें सिंपल लैंग्वेज में बात करेंगे कि Inbound जो है, ठीक है, इसमें लिखा है स्टेटमेंट के अंदर कि जो ट्रैफिक आपकी vm पे आता है या आपकी vm को एक्सेस करता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक मैं क्लाइंट सिस्टम है मेरा, जैसे कि यूजर आप कह सकते हो, क्लाइंट एंड यूजर, ठीक है। तो क्लाइंट एंड यूजर हमारा हो गया, ये हमारा यूजर है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि भाई Inbound किस चीज को वो कह रहा है कि Inbound क्या है। अब सपोज दैट ये जो मेरा vm है, ठीक है, इससे मुझे क्या करना है, इससे मुझे इस vm को एक्सेस करना है और इस vm का जो आईपी एड्रेस है ये इंटरनल तो कुछ भी आप कह सकते हो, लेकिन पब्लिकली सपोज दैट ये मेरा 12, 13, 14 एंड 15 ये मान लो, ठीक है, जस्ट एग्जांपल हम ले रहे हैं। ये मेरा पब्लिक आईपी एड्रेस है और मुझे इस क्लाइंट से एक्सेस करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि इस क्लाइंट के लिए दिस इज Outbound, कि ये कुछ एक्सेस कर रहा है और जो ट्रैफिक यहाँ पे आ रहा है, यानी कि इस वीएम के लिए आ रहा है, that is called inbound for that particular VM. कि इस वीएम के लिए ये जो ट्रैफिक आया है, यानी कि किसी ने एक्सेस किया, वो हमारा होता है Inbound. यानी कि आपका अगर वीएम ये है और हम इसको अगर सर्वर बोलते हैं कि दिस इज आवर सर्वर, और सर्वर पे आपने एक वेबसाइट इंस्टॉल की हुई है जो कि वेब डॉट कॉम है, ठीक है। अब वेब डॉट कॉम क्या हुआ कि वेब डॉट कॉम को यहाँ पे एक्सेस किया इस क्लाइंट ने, तो जो ट्रैफिक जनरेट होके आई इस क्लाइंट से वो Outbound है क्योंकि उससे बाहर हो रही है, लेकिन यहाँ पे हमारा इन आई है, वो जो हमारा एक्सेस हो रहा है, है वो हमारा Inbound है, ठीक है। समझ आया थोड़ा सा कि जो ट्रैफिक हमारी वीएम को एक्सेस करने के लिए आ रही है वो हमारी Inbound ट्रैफिक है। और ये स्टेटमेंट हर टाइम चेंज होती रहती है और ये बहुत कंफ्यूजन वाली स्टेटमेंट है, तो आपको बड़े ही इसको सिंपल वे में समझना है कि आपकी वीएम नोड, आपके नोड, अगर हम नोड की बात करते हैं जैसे कि नेटवर्क कार्ड है, कि हमारे नेटवर्क कार्ड पे जो भी डेटा इन कर रहा है हमारे वीएम के अंदर, हमारे वीएम से कोई डेटा उठाने की बात कर रहा है, तो वहां पे बात आ जाती है Inbound की, ठीक है, उसको हम बोलते हैं Inbound ट्रैफिक। जैसे कि हमारी स्टेटमेंट थी, उस स्टेटमेंट में अगर हम देखेंगे कि inbound is a data moving to your machine, right? Moving to your machine and services also cost increase and free for on Azure, ठीक है। अब Outbound में क्या आता है कि outbound is a data moving away from your machine and is priced in a tier. अब यहाँ पे Outbound क्या है कि जैसे इस वीएम के ऊपर, ये जो वीएम है और इस वीएम के ऊपर मैं web डॉट कॉम एक्सेस करना चाहता हूँ, ठीक है, यानी कि जो ये मेरी वीएम है ये इंटरनेट पे जाना चाहती है, जैसे गूगल डॉट कॉम, मैं कलर चेंज कर देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। तो गूगल डॉट कॉम मैं एक्सेस करना चाहता हूँ Outbound के लिए, ठीक है। और यहाँ से मैं किसी, मैंने कुछ टनल बनाई है, सपोज दैट मैंने कोई लोकल आईपी एड्रेस पे यहाँ पे मेरा डेटाबेस रखा हुआ है 92.20.20.14, ठीक है। इस पे मेरा डेटाबेस रखा हुआ है। इस पे जो डेटाबेस रखा हुआ है, मैं, मेरा जो सर्वर है उसका जो Outbound है, ठीक है, ये जो Outbound है, यहाँ से अगर मुझे यहाँ पे कुछ भी कॉन्फ़िगर करना है, यानी कि जब मैं यहाँ पे कोई एनएसजी लगाऊंगा या कोई आ, दूसरी सिक्योरिटी लगाता हूँ, ठीक है, अगर मैं ये जब यहाँ पे अप्लाई करूँगा तो वहाँ पे मुझे Outbound, अपना Outbound भी डिफाइन करना पड़ेगा। ठीक है, बाय डिफॉल्ट क्या होता है कि सब सब कुछ एक्सेस होता है, बाय डिफॉल्ट सब ओपन होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जब हम कोई भी चीज़ें एक्सेस करेंगे अपने वीएम से, यानी कि हम अपने वीएम से कुछ भी एक्सेस कर रहे हैं, सपोज दैट सेम सिनेरियो जब हम अपनी क्लाइंट वीएम से एक रिक्वेस्ट कर रहे थे हमारे सर्वर के लिए, तो वहाँ पे वो Outbound था। तो सेम चीज़ यहाँ पे होती है कि जब अपने वीएम से आप कोई भी चीज़ एक्सेस करवाते हो, यानी कि उससे कुछ ट्रैफिक दूसरे मतलब एक्सेस करेगा, उस चीज़ को हम Outbound कहते हैं। ठीक है, और यहाँ पे जो दूसरा सिनेरियो चेंज होता है, ये तो होगी नेटवर्क में, यहाँ पे एक स्टोरेज के अंदर जो चेंज होता है कि जब आप azure storage के ऊपर, ये भी हमारा हमें समझना है क्योंकि ये भी पूछा जाएगा कि azure storage के अंदर क्या होता है कि जो भी डेटा आप रखना चाहते हो वो आप रख सकते हो। ये यहाँ पे उल्टा हो जाता है कि यहाँ पे जो Inbound है, आप जो डेटा रखना चाहते हो वो यहाँ पे आप रख सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, लेकिन जब आप उससे azure से उसको एक्सेस करोगे, यानी कि जो डेटा आपने सपोज दैट यहाँ पे टेन टीबी आपने डेटा रख दिया, अब आप उस टेन टीबी डेटा को यूज करना चाहते हो तो azure आपसे कॉस्टिंग लेगा कि आप उस डेटा को बार बार एक्सेस कर रहे हो तो उसकी आपको कॉस्टिंग देनी पड़ेगी। लेकिन रखने की, जब आप Inbound करोगे, उसको अपलोड करोगे टेन टीबी डेटा की, उसकी कोई कॉस्ट नहीं है, लेकिन इसकी कॉस्ट है जब आप उसको एक्सेस करोगे। तो ये पूरा सिनेरियो इसलिए मैंने शुरू में ये चीज़ कराई है कि Inbound और Outbound के अंदर आप चीज़ें आपकी फंसे ना और आपको चीज़ें समझ में आए। तो मैं थोड़ा सा रिकैप करा देता हूँ कि क्या चीज़ हमने थोड़ी सी समझी है और किस तरीके से ये हमारी काम करेगी। कि जैसे हमारा जो Inbound है वो होता है कि जो हम हम अपनी वीएम पे एंट्री कराते हैं। सपोज दैट यहाँ पे हमने एक डेटाबेस, ये यही डेटाबेस मैं मान लेता हूँ, ठीक है, ये डेटाबेस है। अब नहीं, डेटाबेस नहीं होगा, sorry, I am really sorry for that. इसमें इस केस में हमारा होगा जैसे कोई एप्लीकेशन सर्वर है, एक और कोई एप्लीकेशन सर्वर है, कोई एप्लीकेशन सर्वर है यार, एक मिनट। तो एप्लीकेशन सर्वर के अंदर कोई स्क्रिप्ट रखी हुई है जो कि हमारी वेबसाइट सर्वर पे अपलोड होगी या अपडेट होगी। तो जैसे वो अपडेट होगी तो उसके लिए क्या होगा कि वहाँ से जो हमारे सर्वर पे आ रहा है वो Inbound हो जाएगा, ठीक है। तो वो Inbound होने पे क्या होगा कि जैसे ही वो Inbound होता है तो हमारी जो भी हमें एक्सेस उसमें अलाउ करने होंगे वो वहाँ पे हमें करने पड़ेंगे और तभी वो हमारी वीएम के अंदर Inbound हो पाएगा। जो Inbound रूल्स होते हैं वो बाय डिफॉल्ट डिसेबल होते हैं, ठीक है, और ये अनेबल होते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये मैं एग्जांपल आपको आ, करके दिखाऊँगा जब हम अपनी वीएम जो है हमारी वीएम क्रिएट करेंगे और vnet मैं आपको सिखाऊँगा, तो ये चीज़ मैं आपको लाइव एग्जांपल दिखाऊँगा उसके अंदर कि कैसे ये किस तरीके से काम करता है, ठीक है। तो अगर इसमें कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए, आई विल हेल्प यू. और अगर एक बोनस लेक्चर देना पड़ा मैं उसमें ऐड कराऊँगा, ठीक है। तो Inbound की स्टेटमेंट यही है कि inbound is the data moving to your machine and service also known as an ingress and is free on Azure, right? And the outbound is the data moving away from your machine and its price in a tier with a 5 GB. और यहाँ पे हर बार इसकी स्टेटमेंट चेंज हो जाएगी, ठीक है। So thank you so much for watching this video. Have a good day. Bye bye.